जी वेलकम है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल Ahamad Technology पे। M1R5 का ये हमारा चैप्टर नंबर सेवन है, email, social networking and E governance. Most important chapter है आपके लिए ये। बाकी के दो चैप्टर और बचे हैं, एट और नाइन, टोटल नाइन चैप्टर आपके M1R5 में है। तो ये आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद प्रैक्टिस सेट चलाएंगे आपके M1R5 के, उससे आपकी पूरी कंप्लीट तैयारी हो जाएगी। इसको पढ़ के आप एस ग्रेड भी ला सकते हैं अगर आप ध्यान से इसको पढ़ेंगे और समझेंगे तो। पहले भी आपको बता चुका हूँ कि आपके पास एक बुक ज़रूर होनी चाहिए, किसी भी पब्लिकेशन की हो। इस वीडियो को देखने के बाद आप उस बुक को पढ़ सकते हैं या बुक पढ़ने के बाद आप वीडियो देख सकते हैं, तो आपको पूरा बुक की लैंग्वेज भी समझ में आ जाएगी और हमारी जो लैंग्वेज है, क्वेश्चन की लैंग्वेज है, वो भी आपको समझ में आ जाएगी। फिर एग्जामिनर किसी भी तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है घुमा के, तो आप उसको गलत नहीं करेंगे, उसका ये फ़ायदा होगा। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चैप्टर नंबर सेवन है email, social networking and E governance. Question number first आपके सामने है कि निम्नलिखित में से वायरस है, वा, which of the following is a virus, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। जो वायरस है वो मतलब क्या है, वो नेचर के द्वारा बनाया गया है या वो मानव के द्वारा बनाया गया है, इंसान के द्वारा बनाया गया है, या वो मेड बाय मशीन, या वो किसी मशीन के द्वारा बनाया गया है, या इन सभी के द्वारा बनाया गया है, बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है। तो जो वायरस होते हैं वो किसी व्यक्ति के द्वारा बनाए गए होते हैं, किसी आदमी के द्वारा बनाए गए होते हैं जो वायरस होते हैं, ठीक है। ये नेचुरल नहीं होते, ना किसी मशीन के द्वारा बनाए जाते हैं, बल्कि ये मानव के द्वारा बनाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर भी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एम्बेडेड सॉफ्टवेयर किसमें प्रोग्राम प्रयोग किया जाता है? जो एम्बेडेड सॉफ्टवेयर होते हैं वो किसमें प्रयोग किया जाता है, किसमें यूज़ किया जाते हैं, बताइए। ऑप्शन नंबर ए पे है ऑनलाइन रेलवे इंफॉर्मेशन सिस्टम में यूज़ किए जाते हैं, मोबाइल फ़ोन्स में यूज़ किए जाते हैं, ई लर्निंग सॉफ्टवेयर में या मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर में। तो ये मोबाइल फ़ोन में यूज़ किए जाते हैं जो एम्बेडेड जो सॉफ्टवेयर होते हैं, आपने देखा भी होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन से Social networking के उदाहरण नहीं है। इस ये जो दो चैप्टर हैं आपके सिक्स सेवन, ये आपके Social networking से संबंधित है। ईमेल हो गया आपका, साइबर क्राइम हो गया, ये सब इसमें आ जाएगा। आपको ये चैप्टर पढ़ने में भी मज़ा आएगा इनमें और ईजी भी बहुत है ये, ठीक है। तो ध्यान से पढ़ना, कोई आपको इसमें दिक्कत नहीं होगी। Social networking के उदाहरण बता रहे हैं कि कौन सा नहीं है, ये पढ़ना है आपको कौन सा नहीं है। तो जो फेसबुक है ये भी आप Social networking के लिए यूज़ करते हो, इंस्टाग्राम भी, और जो लिंक्डइन है ये भी। तो क्या अमेज़ोन आपका Social networking का है? नहीं, ये कमर्शियल है, यानी यहाँ पे व्यापार होता है। क्या होता है यहाँ पे? यहाँ पे व्यापार होता है। ये Social networking की साइड नहीं है, Social networking का उदाहरण नहीं है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अमेज़ोन। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं M1R5 में, सारे क्वेश्चन रिपीटेड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है इंटरनेट है, बताओ इंटरनेट क्या है।
इंटरनेट क्या है? डायनेमिक सिस्टम है, कॉम्प्लेक्स सिस्टम है, या आपका डिसेंट्राइज डिसेंट्रलाइज्ड सिस्टम है, या ऑल ऑफ द अबव। तो सही आंसर हो जाएगा option number D, all of the above. जो इंटरनेट है वो सभी है, इनमें से जो तीन ऑप्शन है सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, कौन सा एक प्रकार का नेटवर्क है? कल बताया था कल वाली वीडियो में चैप्टर सिक्स में, लैन, मैन, वैन और पैन। तो इसमें से आपको देख रहा होगा ऑप्शन नंबर डी पे जो पैन लिखा हुआ है, पर्सनल एरिया नेटवर्क, ये ब्लूटूथ का एग्जाम्पल होता है, यही इसका सही आंसर हो जाएगा। बाकी सारी ऊपर जो लिखी हुई है ना, ये सारे टोपोलॉजी लिखी हुई हैं, लेकिन ये जो ऑप्शन नंबर डी पे है ये आपका पर्सनल एरिया नेटवर्क यानी पैन है, जो एक नेटवर्क का प्रकार है। सही आंसर हो जाएगा ये। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, एफटीपी का फुल फॉर्म क्या है? एफटीपी होता क्या है? एफटीपी एक प्रोटोकॉल होता है, सेट ऑफ रूल्स होता है, नियमों का समूह होता है। इंटरनेट पे फाइलों को ट्रांसफ़र करने के लिए एफटीपी का यूज़ किया जाता है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल इसकी फुल फॉर्म होती है, ऑप्शन नंबर डी पे आपको दिखाई देगी फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, कौन सा प्रोटोकॉल डब्ल्यू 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 के लिए यूज़ किया जाता है? बताइए। F T P, F T P तो हम यूज़ करते हैं फाइलों को ट्रांसफ़र करने के लिए। डब्ल्यू थ्री इसका आंसर होगा नहीं क्योंकि ये गलत हो जाएगा। ऑल ऑफ द अबव भी हो, हो क्यों नहीं होगा, क्योंकि जब ये नहीं है तो ऑल ऑफ द अबव कैसे हो सकता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा, H T T P hyper text transfer protocol इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। डब्ल्यू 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 के लिए यूज़ करते हैं। डब्ल्यू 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 की फुल फॉर्म वर्ल्ड वाइड वेब होती है। संस्थापक इसके टिम बर्नर्स ली है, नाइनटीन एट्टी नाइन में इसकी स्थापना हुई थी, यानी विकास हुआ था इसका। आई पी वी सिक्स कितने बिट का होता है, ये आपको कल भी बताया था मैंने। आई पी वी सिक्स एक सौ अट्ठाईस बिट का होता है और जो आई पी वी फोर वो बत्तीस बिट का होता है। मैक एड्रेस फोर्टी एट बिट का होता है। मीडिया एक्सेस कंट्रोल इसकी फुल फॉर्म होती है। ये भी आपको कल मैं सारी बातें बता चुका हूँ, सारे क्वेश्चन रिपीट हो चुके हैं। ये मैक से संबंधित, मैक कितने बिट का होता है, अड़तालीस बिट का होता है, फुल फॉर्म भी पूछता है उसकी, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, कौन सी सेवा ग्राहकों को डायनेमिक आईपी एड्रेस प्रदान करती है? ये कल बताया था, डीएचसीपी कराती है, ऑप्शन नंबर सी। ये आपको क्या करती है, आईपी एड्रेस जो होता है कंप्यूटर का वो आपको प्रोवाइड करती है डीएचसीपी, ठीक है। आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर लीजिए, इससे हम भी थोड़ा खुश हो जाते हैं और आप भी इस, आपका भी इसमें कोई पैसा नहीं लगता। लाइक भी कर दीजिएगा वीडियो को। वास्तव में इंटरनेट प्रोटोकॉल केवल पहचाना जाता है, जो आपका इंटरनेट प्रोटोकॉल है वो कैसे पहचानते हो आप, वास्तव में कह रहा है रियलिटी इन आईपी एड्रेस, यही सही आंसर हो जाएगा। जो आईपी एड्रेस होता है इन सब का ऑप्शन नंबर है, आईपी एड्रेस ऑप्शन नंबर है, आईपी एड्रेस होता है, कल मैंने आपको बताया भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इंग्लिश वाले बच्चे भी पढ़ सकते हैं, यहाँ पे हिंदी में भी पढ़ सकते हो। कनेक्शन डैश कनेक्शन मतलब फिल इन द ब्लैंक्स जो है यहाँ पर क्या आएगा, डैश कनेक्शन दो उपकरणों के बीच एक समर्थित लिंक प्रदान करता है। बताइए, point to point, multi point, primary या सेकेंडरी। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा बताइए फटाफट।
इंग्लिश में पढ़ सकते हैं यहाँ पे आप, ये रहा। Dash connection provide a directed link between two devices. Point to point सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? पॉइंट टू पॉइंट इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, पासवर्ड चुराने की क्राइम का कॉमन नाम क्या है? अगर आपका कोई पासवर्ड चुरा लेता है, पहली बात आपसे पूछता है कि क्या आपको अपना पासवर्ड अपने कुत्ते के नाम पर रखना चाहिए? बिल्कुल गलत हो जाएगा, फॉल्स कर देना अगर क्वेश्चन आ जाए। ट्रिपल सी में बहुत पूछता है इस तरीके से क्वेश्चन, ट्रिपल सी में बहुत पूछता है, ठीक है। तो आपको पासवर्ड स्ट्रॉन्ग रखना चाहिए आपका, और पासवर्ड को कम से कम एक महीने में एक बार अपने को अपडेट कर देना चाहिए, यानी उसको चेंज कर देना चाहिए पासवर्ड जो होता है। तो ये कह रहा है कि अगर पासवर्ड कोई आपका चुरा लेता है तो उसको क्या नाम दिया जाता है? जैकिंग, आइडेंटिटी लेफ्ट, डेफ्ट या सोफिंग या हैकिंग। इसको क्या कहते हैं आप? उसको कहते हैं क्या? उसको कहते हैं स्पूफिंग। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का जो है सही आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इंटरनेट पर डेटा ट्रांसमिशन को नियंत्रित करने के लिए नियमों और प्रक्रियाओं का सेट है। Are set of rules and procedure to control that the data transmission over the internet. बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट पढ़िए क्वेश्चन। डैश यानी फिल इन द ब्लैंक्स, यहाँ पर प्रोटोकॉल रख के देखिए, ऑप्शन नंबर सी वाला जो ऑप्शन है इसको रख के देखिए एक बार। प्रोटोकॉल इंटरनेट पर डेटा ट्रांसमिशन को नियंत्रित करने के लिए नियमों और प्रक्रियाओं का सेट है। रूल्स मैंने बताया था सेट ऑफ रूल्स, अगर पूछेगा तो आपका प्रोटोकॉल ही हो जाएगा, सही आंसर है। एच टी टी पी है, एस एम टी पी है, एफ टी पी है, पी ओ पी थ्री है, सारे प्रोटोकॉल है, ये भी कल आपको मैं बता दिया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ईमेल आईडी में हम यूज़र आईडी बदल सकते हैं। बताओ, जो आपकी ईमेल आईडी होती है तो क्या आप उसमें यूज़र आईडी अपनी बदल सकते हो? बिल्कुल नहीं बदल सकते, never. Option number C, option number C इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, voice mail, email, online service, internet और सभी और डब्ल्यू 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 सभी उदाहरण हैं किस चीज़ के, किस चीज़ के ये उदाहरण हैं? तो tele commuting, tele commuting option number C इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, बाकी के ऑप्शन ही गलत लग रहे हैं, ठीक है, ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, I M A P, I M A P की फुल फॉर्म अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना कि I M A P की फुल फॉर्म क्या होती है। बाकी अब मैं बता देता हूँ, I M A P protocol का उपयोग, ये प्रोटोकॉल है ये भी आपको पता चल गया। प्रोटोकॉल का उपयोग धोखाधड़ी मेलर्स द्वारा किसी उद्देश्य के लिए किया जाता है। तो send take mails, send spam, hack email या ऑल ऑफ द अबव। बताइए इसका सही आंसर क्या होने वाला है। आप क्या सोचते हैं इस क्वेश्चन के बारे में, आप इस क्वेश्चन के बारे में क्या सोचते हैं? तो वो हैक मेल भी हो सकते हैं, स्पैम भी हो सकते हैं, ठीक है, फेक मेल भी हो सकते हैं, तो सारे के सारे ये हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है जी।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, अगर आपको लगता है कि किसी क्वेश्चन का आंसर गलत बता दिया गया है या इसका आंसर ये नहीं ये होना चाहिए, तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख सकते हैं, अपना सुझाव लिख सकते हैं, उस पर देखते हैं, अगर वो सही है तो उसको अपडेट कर दिया जाएगा एग्जाम से पहले पहले, ताकि आपका एग्जाम में कोई क्वेश्चन भी गलत ना हो। ठीक है जी। तो यहाँ पर कह रहा है कोई भी मैसेज ट्रैश में कितने दिनों तक स्टोर रहता है। अगर आपने कोई मैसेज डिलीट कर दिया है, अपने फ़ोटो वगैरह में कुछ डिलीट कर दिया है, तो वो ट्रैश बॉक्स में पहुंच जाता है, डायरेक्ट वो डिलीट नहीं होता आपके फ़ोन से। आप उसको रिस्टोर भी कर सकते हो, गलती से डिलीट हो गया तो ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है, लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि वो कितने दिनों तक इस ट्रैश बॉक्स में रहेगा, ये आप जानते हैं क्या? आप कितने दिनों तक उसको वापस ला सकते हैं डिलीट करने के बाद? तो 30 दिनों तक आप उसको रिस्टोर कर सकते हैं। अगर आपसे गलती से कोई फ़ोटो डिलीट हो गया है तो 30 दिनों के अंदर अंदर उसको आप वापस ला सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। सबसे पहले ईमेल किसने सेंड किया बताओ। ये एक ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया सर, इससे हमारा क्या संबंध है? इससे आपका संबंध है। अब इसका आंसर बता दो, यानी ईमेल जो है वो किसने बनाया, ये भी आ सकता है क्वेश्चन। क्वेश्चन दो तरीके से घुमाएगा, ईमेल किसने सेंड किया सबसे पहले या ईमेल किसने बनाया सबसे पहले। तो रे टॉमलिंसन इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। टिम बर्नर्स ली डब्ल्यू डब्ल्यू के हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है, जीमेल और ईमेल दोनों अलग हैं। जीमेल का जो संस्थापक है वो किसको माना जाता है, ये आप लिखना कमेंट बॉक्स में जरूर। बाकी ईमेल के मैंने आपको बता दिया, रे टॉमलिंसन है, सबसे पहले इन्होंने मेल किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इंस्टाग्राम पर कितनी देर का वीडियो रिकॉर्ड करके पोस्ट कर सकते हैं, बताइए। इसमें जो वैसे ऑप्शन में आपके आएगा साठ सेकंड की वीडियो आएगा कि आप साठ सेकंड की वीडियो अपलोड कर सकते हो। लेकिन यार मैं क्या देखता हूँ, इंस्टाग्राम पे दो दो मिनट की भी वीडियो है, इंस्टाग्राम पे दो दो मिनट की भी वीडियो डाल रखी है लोगों ने, साठ सेकंड की नहीं है, ज़्यादा की भी डाल रखी है, दो दो मिनट की भी। तो ये पता नहीं मेरे को क्या सिस्टम है। बाकी अगर आएगा साठ सेकंड से ज़्यादा तो देख लेना, इसमें है वैसे पाँच मिनट दो मिनट, लेकिन जो इसका सही आंसर है वो यहाँ पे साठ सेकंड ही दे रखा है बुक में भी। ठीक है, तो इसको आप एक बार देख लेना, अपने सर्च कर लेना इसके बारे में थोड़ा सा क्या है। बाकी मैं आपको बता दूंगा, कम्युनिटी में डाल दूंगा ये क्वेश्चन एक बार सर्च करके मैं भी इसके बारे में, कि हो सकता है अपडेट हो गया हो, लेकिन ये बुक में तो अभी साठ सेकंड ही है। वैसे जो मैंने देखा है कि दो मिनट की वीडियो भी लोग डाल रहे हैं साठ सेकंड से ज़्यादा की, तो ये भी आपको देख लेना है। ऑप्शन नंबर है अभी इसका सही आंसर यहाँ पे मैं कर रहा हूँ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्सनल कंप्यूटर से ईमेल सेंड और रिसीव करने हेतु किससे मोबाइल किससे इनेबल होना चाहिए, बताइए। किससे इनेबल होना चाहिए, किससे इनेबल होना चाहिए? नेटवर्क से, लैन से, मैन से, इंटरनेट से। तो इंटरनेट से इनेबल होना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। लैन की फुल फॉर्म होती है लोकल एरिया नेटवर्क और मैन की metropolitan area network full form होती है, भूलना आपको बिल्कुल भी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, सभी प्राप्त ईमेल जमा किए गए हैं। सभी जो प्राप्त ईमेल है वो कहाँ आते हैं आपके? ये इनबॉक्स में आते हैं, जो आप सेंड करते हैं वो सेंट बॉक्स में जाते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगर कोई सही से नहीं गया तो ड्राफ्ट हो जाता है। ऑप्शन नंबर इसका वैसे सही आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, विसेट कम्युनिकेशन में ग्राउंड स्टेशन कहाँ कहा जाता है, बताइए किसको कहा जाता है?
बताइए किसको कहा जाता है? हब। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Option number B hub. Next question है, थोड़ा फास्ट कर रहे हैं क्योंकि कल एक घंटा लग गया था चैप्टर जो सिक्स था आपको कंप्लीट करने में। कोशिश करेंगे चालीस से पैंतालीस मिनट में आपका पूरा हो जाए, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन ईमेल क्लाइंट का उदाहरण है? बताइए। ईमेल क्लाइंट का उदाहरण है, ये कल भी मैंने आपको बताया था, जो आउटलुक एक्सप्रेस है ये आपका ईमेल क्लाइंट का उदाहरण है, एग्जाम्पल है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का यहाँ पर अभी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एक कमरे, भवन या परिसर। ये क्वेश्चन कल बताया था, जिन बच्चों ने कल वाली वीडियो देखी है वो जरूर इस क्वेश्चन को सही कर देंगे। फैन तो कोई होता ही नहीं है, इसको तो काट देना तुरंत, इन तीन में से एक आंसर होगा। एक कमरे, भवन या परिसर में स्थित कंप्यूटर को जोड़ने के लिए किस नेटवर्क का उपयोग किया जाता है? बात कर रहा है एक कमरे में, एक रूम में, एक परिसर में, यानी एक भवन में, एक बिल्डिंग में, उसकी बात यहाँ पे कर रहा है। तो कल भी आपको बताया था लैन का यूज़ करते हैं, एक छोटा कंप्यूटर होता है सबसे छोटा लैन, मैन और वैन में, ठीक है। लैन से बड़ा होता है मैन और मैन से सबसे बड़ा होता है वैन, ठीक है। लैन किसी कमरे में, ऑफिस में, किसी स्कूल में, किसी कार्यालय में या किसी अस्पताल में विकसित होता है। वैन जो मैन है वो दो शहरों में हो सकता है, दो जिलों में हो सकता है, और जो वैन है वो दो कंट्री, दो देशों के और दो महाद्वीपों के बीच में विकसित होता है। ये आपको पता होना चाहिए। दो तो यहाँ पे छोटे की बात कर रहा है। लोकल एरिया नेटवर्क इसकी फुल फॉर्म होती है, ये भी आपको पता होना चाहिए। सही आंसर हो जाएगा option number A LAN. Next question आपके सामने, ईमेल एड्रेस का अवैध डोमेन नेम है, बताइए कौन सा है जो अवैध है? ईमेल एड्रेस का अवैध, तो यानी डोमेन नेम कह रहा है, तो डोमेन नेम आपने जी ओ वी भी सुना होगा, जी सुना है, कॉम भी सुना होगा, मिल भी सुना होगा, लेकिन क्या आपने फन सुना है? नहीं सुना जी। तो ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा। ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना, the invalid domain name word, invalid domain name word की बात कर रहा है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, A B C at the rate Gmail dot com में ए बी सी का मतलब क्या है? बताइए। अभी तेरह ही मिनट हुए हैं। ए बी सी जो है आपका, जो शुरू में आप लिखते हो वो क्या होता है? क्या वो होस्ट नेम होता है, या वो यूज़र नेम होता है, या वो एक्सटेंशन होता है, या सर्वर प्रोवाइडर? सर वो यूज़र नेम होता है हमारा, वो हमारा क्या होता है सर? यूज़र नेम होता है। तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ बच्चे फ़ोन नंबर मांगते हैं हमारा। देखिए यार, ऐसा मत समझना कि एटीट्यूड है कि फ़ोन नंबर नहीं दे रहे। आप इस टेलीग्राम पे मैसेज करते हैं, इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे आईडी है Ahamad Technology दस जीरो सात के नाम से। और वैसे भी आप फ़ोन करोगे तो इनकमिंग उसकी बंद है, आप कॉल ही नहीं कर सकते, बात ही नहीं कर सकते हमारे से, ठीक है। तो आप बात नहीं कर सकते। वाईफाई लगा हुआ है, सारा काम वाईफाई से होता है। पर्सनल नंबर एक है, लेकिन यार उसको किसी को दे नहीं सकते क्योंकि कॉल वगैरह आती रहती है। मान लो वीडियो बना रहे, किसी कॉल आ गई तो उसमें दिक्कत हो जाती है, काम करने में प्रॉब्लम आती है, थोड़ा आप भी समझे बस। बाकी आपकी कोई भी क्वेरी है आप कमेंट बॉक्स में लिख देते हैं, वहाँ पर आपको पूरा रिप्लाई मिलता है, प्रॉपर रिप्लाई मिलता है, टाइम से रिप्लाई मिलता है। टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हो, इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो, मेल कर सकते हो, तो कुछ भी आप कर सकते हो यार। तो उसमें उसको आप में नाराज़ आपको होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है ईमेल किसका उदाहरण है, ईमेल किसका उदाहरण है? क्या वो इंस्टेंट मैसेजिंग का उदाहरण है, या इलेक्ट्रॉनिक मैसेजिंग का उदाहरण है, या इंटरनल मैसेजिंग का उदाहरण है? बताइए सही आंसर होगा क्या इसका? जो ईमेल है, ईमेल की बात कर रहा है, ध्यान में ही रखना आप।
ईमेल तो जो इंस्टेंट मैसेजिंग होते हैं ना, तो फेसबुक हो जाता है, तो फेसबुक हो गया आपका इंस्टेंट मैसेजिंग का। लेकिन यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक की बात होती है, ईमेल, ईमेल, ई, ईमेल में ई का मतलब क्या है? इलेक्ट्रॉनिक है, तो इलेक्ट्रॉनिक मैसेजिंग का इधर उदाहरण हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। आप ये गलती मत कर देना इंस्टेंट मैसेजिंग में, ठीक है, क्योंकि ईमेल में ई का मतलब इलेक्ट्रॉनिक मेल ही होता है, तो ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ईमेल के साथ नहीं भेज सकते क्या? ईमेल के साथ फाइल नहीं भेज सकते, भेज सकते हैं, वीडियो क्लिप भेज सकते हैं, डॉक्यूमेंट भेज सकते हैं, लेकिन क्या पार्सल भेज सकते हो? कि पार्सल भेज रहा हूँ, इसमें एक पिज्ज़ा है उसको उठा लेना, ये गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी, ईमेल से पार्सल नहीं भेज सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इंस्टाग्राम क्या है? What is Instagram या इंस्टाग्राम इज़ ए, बताइए। तो सर इंस्टाग्राम तो सोशल नेटवर्क है, हम चलाते भी हैं, सबसे ज़्यादा रील हम इसमें देखते हैं, दिन भर इसमें लगे रहते हैं, सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट है और ये सोशल नेटवर्किंग एक है, तो ऑप्शन नंबर सी सही आंसर सर इसका हो जाएगा। इसको तो हम बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, इससे तो परिचित हैं, पूरा दिन इसी के साथ हम व्यतीत करते हैं। सीसी का क्या मतलब है? सीसी का यूज़ ईमेल में होता है, दो चीज़ होती हैं, सीसीसी होता है और एक बीसीसी होता है, सीसी और बीसीसी। तो सीसी का मतलब होता है कार्बन कॉपी। क्या होता है सर? सीसी का मतलब सर कार्बन कॉपी होता है सर, ठीक है सर। सीसी का यूज़ क्या है? अगर आपने कोई मेल किसी को, मान लो आपने मेरे को एक मेल भेजी है, लेकिन आप चाहते हैं कि ये मेल मैं दो तीन दो तीन बंदे को या दस बंदों को और भेज दूँ, तो वो आप यूज़ करोगे सीसी का, लेकिन मुझे पता चल जाएगा कि आपने ये मेल मेरे को भी भेजी है और किसी और को भी भेजी है, ठीक है। ये होता है सीसी का मतलब कार्बन कॉपी। लेकिन अगर आप बीसीसी का यूज़ करते हो, ईमेल में यूज़ किया करो, ये सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं। बीसीसी का मतलब ये है, अगर आपने कोई मेल मुझे भेजी है और वही मेल आपने किसी और को भी भेजी है, तो आपने वो मेल मुझे तो भेज ही दी और किसी और को भेज दी, तो मुझे पता नहीं चलेगा कि ये मेल किसी और के पास भी गई है। बीसीसी की फुल फॉर्म होती है ब्लाइंड कार्बन कॉपी, ये आपको याद रखना है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर अभी इसका सही आंसर है। ईमेल में सीसी का मतलब मैंने आपको बता दिया है, कार्बन कॉपी होती है। इस बार ऑप्शन नंबर ए सही नहीं होगा, ऑप्शन नंबर इस बार बी सही हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा इस बार? ऑप्शन नंबर बी, ये ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी कंप्यूटर जो कंप्यूटर नेटवर्क से जुड़े हैं किसके द्वारा? किसके द्वारा? वर्क स्टेशन, सर्वर। सभी कंप्यूटर जो नेटवर्क से जुड़े हैं वर्क स्टेशन के द्वारा जुड़े हैं, किसके द्वारा? वर्क स्टेशन। ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर जो है सही आंसर हो जाएगा। वह नेटवर्क जहाँ सभी नोड्स का एक सेंट्रल सर्वर के आस के आसपास है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? The network where all the nodes are around a central server is a star network. Option number B इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, स्टार नेटवर्क। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इंटरनेट पर सर्वर को एक रूप में भी जाना जाता है, सर्वर को किस रूप में आप जानते हैं ये आपसे कह रहा है, तो ये आपको बताना है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ट्रू फॉल्स से पूछा जाता था पहले, तो इसको होस्ट के नाम से भी जानते हो सर्वर को, किसके? होस्ट के नाम से। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, पहला नेटवर्क जिसने इंटरनेट के बीज लगाए थे, कल कल आया था कि जिसने इंटरनेट के बीज बोए थे, आज कह रहा है कि इंटरनेट के बीज लगाए थे। तो इंटरनेट किसकी वजह से आपको मिला है? ARPANET, advance research project agency network इसकी फुल फॉर्म होती है। अर्पानेट यहाँ पर सही आंसर आपका हो जाएगा। अर्पानेट की शुरुआत 1969 में हुई थी, ये उन्नीस सौ उनहत्तर में, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, फेसबुक में अधिकतम कितने फ्रेंड जोड़ सकते हो? फेसबुक के बारे में एक से एक क्वेश्चन आपसे पूछ ही लेगा। फेसबुक में पाँच हज़ार फ्रेंड बना सकते हैं, एक बार में तीस फोटो अपलोड कर सकते हैं। फेसबुक में आपको अगर अपना अकाउंट बनाना है तो तेरह साल आपकी एज होनी चाहिए। फेसबुक में रिएक्शन कितने होते हैं? छः रिएक्शन होते हैं, लाइक अनलाइक का, कमेंट का, शेयर का, इस तरीके से छः रिएक्शन होते हैं उसमें। और फेसबुक में फेसबुक की स्थापना मार्क जुकरबर्ग ने करी थी, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये सारी छोटी छोटी बातें आपको पता होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा पाँच हज़ार। पाँच हज़ार दोस्त बना सकते हो, लिमिट यही है बस, नो लिमिट मत कर देना कि हम तो कितने बना लेंगे। ओ एस आई में कितनी लेयर होती हैं? ओ एस आई में सात लेयर होती हैं, कल भी आपको बताया था। और सातों को याद करने की ट्रिक भी मैंने आपको बताई थी कि क्या ट्रिक होती है इसको याद करने की, ठीक है। एक बच्चे ने लिखी हुई थी सातों के नाम, प्यारे दोस्त नरेश तुम्हारी शादी पर आऊँगा, प्रेजेंटेशन वो फिजिकल लेयर होती है, ठीक है। इस तरीके से सारी लेयर होती हैं, सातों लेयर आप याद कर लेना इनको। और इनको मिला के टी सी पी I P की फोर लेयर बनाई गई हैं। एम यू ए का पूर्ण रूप क्या है? Mail user agent, option number C इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, मेल यूजर एजेंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, बी टू बी का फुल फॉर्म क्या होता है? Business to business. B to B का फुल फॉर्म होता है व्यापार होता है दो देशों, वो सॉरी दो देशों के बीच में नहीं, दो कंपनियों के बीच में। जो दो व्यापारी हैं जैसे अमेजोन और फ्लिपकार्ट हैं, तो दोनों बिजनेस करती हैं, तो बिजनेस टू बिजनेस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, छोटे मैसेज को पोस्ट करने के लिए कौन सी नेटवर्किंग साइट है? बताओ कौन सी है नेटवर्किंग साइट छोटे मैसेज को पोस्ट करने के लिए? ट्विटर। क्या है? ट्विटर है। छोटे मैसेज को आपको अगर वायरल करने हैं या दिखाने हैं किसी को तो ट्विटर सबसे बेस्ट है। बाकी इंस्टाग्राम पे तो आप लिमिट नहीं है, किसी को भी टेक्स्ट कर सकते हो मैसेज, फेसबुक पे ऐसे, इंस्टाग्राम भी, लेकिन ट्विटर पे आप छोटे मैसेज पोस्ट कर सकते हैं। ये सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर है। ट्विटर के लोगों को क्या होता है बताना कमेंट बॉक्स में। फर्स्ट पेज जिसे आमतौर पर किसी वेबसाइट पर देखते हैं वह क्या कहलाता है? उसको हम कहते हैं होम पेज। कल भी ये क्वेश्चन मैंने आपको बताया था, उस वाले वीडियो को जरूर देख लेना, उससे रिलेटेड चैप्टर है ये। कौन सा नेटवर्क टोपोलॉजी है? नेटवर्क टोपोलॉजी की बात कर रहा है, बाकी के तीन तो नेटवर्क के प्रकार हैं, लेकिन जो डी ऑप्शन पे लिखा हुआ है बस, ये क्या होती है आपकी? ये टोपोलॉजी होती है, bus topology, ring topology, star topology, ठीक है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए, नेटवर्क टोपोलॉजी की बात कर रहा है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए आपका अब क्या है, इंस्टाग्राम किससे संबंधित है? इंस्टाग्राम जो है आपका वो किससे संबंधित है? इंस्टाग्राम, इंस्टाग्राम आपका फेसबुक से संबंधित है और व्हाट्सअप भी फेसबुक से संबंधित है, ये भी आपको जो मेटा वाला आया था ये भी आपको याद रखना है। इंस्टाग्राम पर क्या शेयर किया जा सकता है? इंस्टाग्राम पर क्या शेयर किया जा सकता है? फोटो और वीडियो दोनों कर सकते हैं। वैसे तो यहाँ पर बहुत आंसर हो जाना चाहिए, क्या हो जाना चाहिए? बहुत यानी दोनों, फोटो और video, option number B, C, sorry C. वह भौतिक पथ है जिस पर जिस पर एक संदेश यात्रा करता है। It the dash is the physical path over which a message travels. बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा भाई? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? मीडियम। क्या हो जाएगा जी? मीडियम इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, option number B. Next question आपके सामने है, कौन एक ट्रांसमिशन मीडियम नहीं है? कौन है जो ट्रांसमिशन मीडियम नहीं है? तो मॉडेम। क्या हो जाएगा? मॉडेम एक ट्रांसमिशन जो है मीडियम नहीं है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, वह स्थान जहाँ पर सभी प्रकार के ईमेल संदेश व्यवस्थित रहते हैं क्या कहलाता है? वो क्या कहलाता है? तो वो मेल बॉक्स कहलाता है। क्या कहलाता है? सभी प्रकार के, बोल रहा है कि सभी प्रकार के होते हैं, तो mail box option number B इस क्वेश्चन का यहाँ पर क्या हो जाएगा? सही आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा। आई आई एस का पूर्ण रूप क्या है? आई आई एस का पूर्ण रूप क्या है? इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्विस इसकी फुल फॉर्म होती है। क्या होती है? Internet information service. Option number B पे लिखा हुआ है, सही ध्यान से देखते हैं अगर आप, इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्विस, ठीक है, लिख लीजिए इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, सीसी का मतलब बता दिया है तीन चार बार, इसलिए भाई रिपीट हो रहा है क्योंकि ये O LEVEL में कई बार पूछ लेगा इसको आपसे, और ये कहोगे कि आप इतनी बार बता रहे हो, इतनी बार का वहाँ पे आपको पता चल जाएगा अगर गलत कर दिया। हम एक बार में अधिकतम कितने मेल को हटा सकते हैं? एक बार में आप कितने मेल हटा सकते हो एक बार, एक बार में ये कह रहा है, बताइए। तो मल्टीपल हटा सकते हो, कोई इसमें लिमिट की वो दिखाई नहीं है, क्या है, कोई नहीं दिखाई गई। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा, मल्टीपल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ईमेल जो स्टोरेज एरिया होता है उसे क्या कहते हैं? ईमेल में जो स्टोरेज एरिया होता है उसको क्या कहते हो आप, ये कह रहा है आपसे। क्या उसको मेल बॉक्स कहते हो, सेंट बॉक्स कहते हो, स्टोरेज या ऑल ऑफ द मेंशन या ऑल ऑफ द अबव? तो उसको मेल बॉक्स कहते हैं। क्या कहते हैं? Mail box, option number A. कौन सा एक Social networking साइट नहीं है, जो कौन सा है बताओ इसमें? इंस्टाग्राम भी है, फेसबुक भी है, और ये गो फाउंड मी क्या है, ये तो है नहीं मेरे हिसाब से, यही आंसर हो जाएगा, ये तो पहली बार सुन रहा हूँ। गूगल भी है, ऑप्शन नंबर जो बी है वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एक डिवाइस जो दो अलग अलग नेटवर्क को जोड़ने के लिए यूज़ की जाती है कौन सी है, उसको क्या कहते हैं? राउटर कहते हैं उसको। क्या कहते हैं? राउटर कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा, भूलना मत इस क्वेश्चन को, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंटरनेट पर डेटा ट्रांसमिशन को नियंत्रित करने के लिए नियमों और स्वच्छ के प्रोटोकॉल बताया था मैंने, प्रोटोकॉल होता है वो क्या होता है जी? प्रोटोकॉल होते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीमेल ईमेल पते के लिए सही प्रारूप चुने, बताइए सही प्रारूप कौन सा है इसमें से? तो A B C at the rate Gmail dot com, A B C at the rate Gmail, इसमें देखिए अंडर स्कोर का यूज़ कर दिया, गलत हो जाएगा। इसमें डॉट ही नहीं लगाया, ये भी गलत हो जाएगा, और ये तो हो गई गलत। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर यहाँ पर लिखा हुआ है, जो आपका बिल्कुल सही है और करेक्ट आंसर भी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, वीडियो की अधिकतम समय सीमा क्या है जिसे ट्विटर पर अपलोड किया जा सकता है? ट्विटर पर अगर आपको कोई वीडियो अपलोड करनी है तो उसकी समय सीमा कह रहा है कि होगी क्या, बताइए। दो मिनट से दो मिनट बीस सेकेंड, दो मिनट बीस सेकेंड। इसको चेक कर लिया करो आप, जैसे मैंने आंसर बता दिया तो आप इसको चेक भी करें, अगर गलत है या अपडेट हो चुका है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। मैं क्यों कहता हूँ आपको कि कोई क्वेश्चन गलत बता दिया जाए तो आप उसको बता सकते हैं। क्या मैं आपको सिंपल क्वेश्चन गलत बताऊंगा जो आपको पता हो, जैसे टी सी पी I P की फुल फॉर्म क्या होती है ये गलत बताऊंगा, एफ टी पी की फुल फॉर्म क्या होती है ये गलत बताऊंगा। जो ऐसे क्वेश्चन होते हैं लॉजिकल क्वेश्चन होते हैं जिनको जो अपडेट होते रहते हैं वो क्वेश्चन आपसे कहता हूँ मैं। हो सकता है किसी बच्चे को ज़्यादा पता हो, ज़्यादा जुड़ा हुआ हो ट्विटर से, तो उनको पता हो सकता है, तो इसलिए तो मेरे लिए तो यही आंसर अभी सही हो जाएगा, डी ऑप्शन। बाकी आप बता दिए अपनी राय क्या है। सीसी का मतलब कार्बन कॉपी होता है, ऑप्शन नंबर बी पे लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कमरे भवन, ये हो जाएगा लैन, ये भी मैंने आपको बता दिया है। लैन इसकी फुल फॉर्म होती है local area network, MAN metropolitan area network और वैन वाइड एरिया नेटवर्क। कौन सा मीडिया डेटा ट्रांसमिशन के लिए लाइट का उपयोग करता है, बताइए कौन सा है जो लाइट का उपयोग करता है? तो fibre optics, option number C इस क्वेश्चन का सही आंसर यहाँ पर अभी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Fibre optics. नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, फेसबुक के खोजकर्ता, फेसबुक को किसने बनाया यानी डेवलप किसने किया? मार्क जुकरबर्ग ने। फेसबुक के बारे में जितने फैक्ट मैंने आपको बताए हैं सारे याद रखना, भूलना नहीं, बार बार नहीं बताऊंगा, वीडियो की लेंथ लंबी हो जाती है। ये क्या कह रहा है, क्विकर ब्लो बिलोंग को C to C, B to B, B to C. C to C का मतलब होता है consumer to consumer, business to business, business to consumer या कस्टमर कंज्यूमर टू बिजनेस। इसका सही आंसर क्या होगा भाई? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा ये आप बताइए एक बार। C to C, consumer to consumer, इसका सही आंसर है। फेसबुक में अधिकतम कितने फ्रेंड जोड़ सकते हैं? पाँच हज़ार दोस्त बना सकते हो फेसबुक के में मैक्सिमम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी सी सी का फुल फॉर्म होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी, जो मैंने आपको बताया था, जो आपको मैंने बताया था ब्लाइंड कार्बन कॉपी, ठीक है, ये देख लेना आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, कोई भी मैसेज ट्रैक्स में कितने दिनों तक रहता है? तीस दिनों तक रहता है। ये क्वेश्चन सर रिपीट हो रहे हैं इसलिए आपको याद भी हो जाएंगे वीडियो में, ये क्वेश्चन दो तीन बार पूछे गए हैं इसलिए। राउटर कह रहा है कि राउटर है क्या, राउटर जो है वो क्या है, ये आपसे पूछ रहा है। तो राउटर एक नेटवर्क डिवाइस होती है, शायद आप जानते होंगे इसके बारे में, राउटर के बारे में दो नेटवर्क को जोड़ने के लिए यूज़ भी किया जाता है इसका, तो यही आपसे पूछ रहा है। तो राउटर क्या है? नेटवर्क डिवाइस है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है, क्या मोडेम का पूर्ण रूप क्या है? मॉड्यूलेटर डिमोडुलेटर इसकी फुल फॉर्म होती है, ये भी आप जानते होंगे मेरे हिसाब से, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए पे लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, न्यूज ग्रुप क्या है? न्यूज ग्रुप है क्या, ये कह रहा है डिस्कशन ग्रुप होते हैं न्यूज़ ग्रुप जो होते हैं, ऑप्शन नंबर बी। ये क्वेश्चन पहले भी पता नहीं कौन से चैप्टर में आया था, लेकिन आया था। कौन सा ऐप उपयोगकर्ता के लिए फिंगरप्रिंट प्रमाणीकरण लाता है, बताइए कौन सा ऐप है फिंगरप्रिंट प्रमाणीकरण लाता है जो आपके सामने ऑथेंटिकेशन जब आप करते होंगे, बताइए। तो व्हाट्सअप, व्हाट्सअप लाता है नहीं लाता है फिंगर वाला, ऑप्शन नंबर इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, मोडेम्स में a digital signal change some, option number जो सी है यही आपका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी वाला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्विटर में कितने अक्षर ट्वीट कर सकते हो? 280 कैरेक्टर। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 2020 में, 20 में, 22 में और 21 में भी शायद ये क्वेश्चन आया था, आया था जरूरी, ठीक है। 2021-22 में लगातार ये क्वेश्चन आया कि ट्विटर में कितने मैक्सिमम आप कैरेक्टर यूज़ कर सकते हो ट्वीट करने के लिए, 280 कैरेक्टर आप यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैन का पूर्ण रूप क्या है? मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क इसकी फुल फॉर्म होती है, ऑप्शन नंबर डी पे लिखी हुई है, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, सही answer option number D. Next question है, सभी कंप्यूटर जो नेटवर्क से जुड़े हैं, सभी कंप्यूटर जो नेटवर्क से जुड़े हैं, work station, option number A, इस क्वेश्चन का सही आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा। कम्युनिकेशन और कोले कोलेबोरेशन, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? तो इसका हो जाएगा वही पेपर, क्या हो जाएगा? Paper, option number D. प्रेषक को वापस लौट आने वाला मेल क्या कहलाता है? अगर आपके पास कोई मेल वापस आ गया, नहीं गया, तो वो क्या कहलाएगा आपके पास आके? तो वो बाउंस मेल कहलाएगा। क्या कहलाएगा वो? बाउंस मेल कहलाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, ट्विटर हैंडल सिंबल क्या है ट्विटर हैंडल का, बताइए। ये तो आप भाई ट्विटर तो जानते ही हैं, एट द रेट होता है इसका सिंबल, क्या होता है? At the rate, option number C. W W W के जनक कौन है, ये आपसे कह रहा है। सर ये तो क्वेश्चन सुना हुआ सा लग रहा है, बिल्कुल सुना हुआ सा लग रहा है। इसकी स्थापना भी 1989 में हुई थी, टिम बर्नर्स-ली ने, पहला वेब ब्राउजर है। और इसकी जो कह रहा है कि जनक कौन है, डब्ल्यू डब्ल्यू टिम बर्नर्स-ली है। क्या है सर, टिम बर्नर्स-ली तो दिख ही नहीं रहा। अरे दिख जाएगा, ये रहा, ये कुछ नाम और दे दिया इन्होंने इसको खोल के पूरा, टिम बर्नर्स-ली की जगह, तो यही इसका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। यह एक प्रकार की नेटवर्क टोपोलॉजी है, बताओ कौन सी है इसमें से नेटवर्क टोपोलॉजी? तो एक ही दिख रही है, नहीं दिख रही? ट्रेन टोपोलॉजी होती है क्या, लाइन टोपोलॉजी होती है, सुना है कभी? स्टार टोपोलॉजी होती है, कल ही बताया था मैंने आपको। स्टार हो गया, रिंग हो गया, मैश हो गया। किस टोपोलॉजी के लिए बहुबिंदु कनेक्शन की आवश्यकता होती है? तो बस टोपोलॉजी के लिए। किसके लिए? बस टोपोलॉजी के लिए होती है। ये सारी टोपोलॉजी हैं, ये देख लो, इसमें से पूछेगा कोई सी भी तो लगा देना, ये सारी टोपोलॉजी हैं, network topology. H T T P web server है, कैसा है? कैसा है? Apache, option number D. Apache वे H T T P web server है, ये कह रहा है, ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, डैश कई अलग अलग नेटवर्क का एक संग्रह है, बताइए कौन सा है अलग अलग नेटवर्क का? एन इंटरनेट, क्या हो जाएगा? Internet, option number B. Next question आपके सामने, पी ओ एस का फुल फॉर्म होता है पॉइंट ऑफ सेल होता है। क्या होता है? पॉइंट ऑफ सेल होता है, ऑप्शन नंबर ए पे लिखा हुआ है, यही हमारा सही आंसर भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आई पी वी फोर और आई पी वी सिक्स बिट्स में अंतर क्या है? ये कितने कितने बिट्स के होते हैं, ये आपसे सिंपल भाषा में पूछ रहा है। तो आई पी वी फोर पहले पूछा है ना, तो आई पी वी फोर ही पहले बताना, क्योंकि यहाँ पे एक सौ अट्ठाईस बिट और बत्तीस बिट है, यहाँ पे देखिए बत्तीस और एक सौ अट्ठाईस है, लेकिन पहले क्या पूछा है? आई पी वी फोर, तो आई पी वी फोर बत्तीस बिट का होता है, आई पी वी सिक्स एक सौ अट्ठाईस बिट का होता है। बाकी ऑप्शन नंबर है आपका ए सही आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए सही हो जाएगा। कुछ बत्तीस गलती कर सकते हैं कि एक सौ अट्ठाईस बत्तीस यही सही है, ऐसा नहीं करना।
कौन नेटवर्क, कौन एक नेटवर्क टोपोलॉजी है? नेटवर्क टोपोलॉजी कौन सी है इसमें से? तो सर ये तो बाकी तीन तो नेटवर्क के प्रकार हैं, आपने बताए थे अभी, बिल्कुल बताए थे। और ये टोपोलॉजी हो जाएगी बस टोपोलॉजी, ये भी आपको बताया था, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर डी सही है। होम कंप्यूटर को इंटरनेट से कनेक्ट करने की अनुमति देने के लिए आवश्यक उपकरण को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं उसे? उसको क्या कहते हैं भाई? क्या उसको मोडेम कहते हैं या उसको गेटवे कहते हैं? तो क्या कहते हैं उसको? मोडेम। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा। पहला नेटवर्क जिसने इंटरनेट के बीज लगाए थे, मैं, मैं आपको बता दिया है क्या कौन है वो, कौन है वो जिसने नेटवर्क लाया था, वो अर, अर्पानेट। कौन है? ARPANET, option number A. Advance research project agency network full form होती है। ईमेल किस प्रतीक का उपयोग करके यूजर नेम आईपी को आईएसपी से अलग करता है? तो एट द रेट का यूज करके करता है। ऑप्शन नंबर बी ये आप जानते हैं। डिलीट किया हुआ मेल कहाँ आपको मिलेगा? अगर आपने कोई मेल डिलीट कर दिया गलती से तो वो कहाँ मिल जाएगा? ट्रैश बॉक्स में मिल जाएगा। कहाँ? ट्रैश बॉक्स में, option number A. Next question आपके सामने है, कौन सी सेवा ग्राहकों को डायनेमिक आईपी एड्रेसिंग प्रदान करती है? ये अभी आपको बताया था, DHCP, option number C. UCE का फुल फॉर्म क्या है? यूसीई का फुल फॉर्म क्या है? ये आज आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है, होमवर्क क्वेश्चन है ये, ध्यान से बताना इसका सही आंसर क्या है। और इसका सर क्वेश्चन नंबर बता दो, चलो इसको क्वेश्चन नंबर अस्सी नाम देता हूँ मैं। अस्सी क्वेश्चन नंबर का सही आंसर क्या होगा, दिमाग लगा लेना, सर्च कर लेना यूसीई का फुल फॉर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने बताओ, फेसबुक पे अकाउंट आपको खोलना है तो कितनी एज आपकी होनी चाहिए मिनिमम? तो मिनिमम आप तेरह साल के होना चाहिए जब भी आप फेसबुक पे अकाउंट बना सकते हैं, उससे पहले नहीं। हॉटमेल क्या है? हॉटमेल वह कह रहा है कि हॉटमेल क्या है, तो बताइए, याहू, गूगल, गोफर या माइक्रोसॉफ्ट? सही आंसर आपको बताना है कि सही आंसर इसका होगा गया। तो जो माइक्रोसॉफ्ट है वो हॉटमेल है, ऑप्शन नंबर डी। छोटे मैसेज को पोस्ट करने के लिए ट्विटर एक बेस्ट जगह है, ये भी आपको मैं बता दिया है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे। इंस्टाग्राम किससे संबंधित है? जो इंस्टाग्राम है आपका वो किससे संबंधित है? वो फेसबुक से संबंधित है। किससे संबंधित है? वो फेसबुक से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा। किसने इंटर, इनमें से किसने इंटरनेट को डिफाइन किया है? इंटरनेट को किसने डिफाइन किया है इसमें से बताओ भाई, किसने डिफाइन किया है? सही आंसर बताओ, ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी? तो ऑप्शन नंबर जो ए है, the federal networking council, option number A. CC का पुनराप कार्बन कॉपी ये बताती है मैंने आपको। कौन एक कम्युनिकेशन डिवाइस है? कम्युनिकेशन डिवाइस की बात कर रहा है, कौन सा इसमें से है? तो मोडेम क्या है? मोडेम जो है वो कम्युनिकेशन डिवाइस है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, क्या कह रहा है, रूटिंग के लिए जिम्मेदार ओ एस आई संदर्भ लेयर रेफरेंस लेयर है, कौन सी है इसमें से बताइए, कौन सी इसमें से ऐसी लेयर है? तो जो नेटवर्क लेयर होती है ना आपकी, यही होती है राउटिंग के लिए जिम्मेदार है जो, ठीक है, option number B. Next question आपके सामने, ओ एस आई मॉडल में सेवन लेयर होती हैं, ये मैंने आपको बता ही दिया है। और नेक्स्ट क्वेश्चन, आज का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने चल रहा है, ईमेल के फाउंडर कौन है? ईमेल के फाउंडर कौन है? बिल गेट्स तो है नहीं, बिल गेट्स किसके हैं ये भी आपको बताना है कमेंट बॉक्स में, बिल गेट्स किसके हैं? माइक्रोसॉफ्ट के तो नहीं है, ये देख लेना। बाकी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, रे टॉमलिंसन। और जीमेल के बता देता हूँ, पॉल बुचित हैं। कौन है? पॉल बुचित हैं जीमेल के फाउंडर, और ईमेल के हैं रे टॉमलिंसन। आज का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने, इंटरनेट क्या है? तो इंटरनेट मैंने आपको बताया था सभी, ऑप्शन नंबर डी सही इसका यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल आंसर हो जाएगा। आज की क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। तो ये लगभग आपके सौ क्वेश्चन हो चुके हैं जो इंपॉर्टेंट थे, आपका Chapter 7 कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट Chapter 8 की वीडियो आएगी। वीडियो को सभी बच्चे लाइक कर दें, चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर दीजिए, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। और जिन बच्चों ने टेलीग्राम।